हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम सेट कर सकते हैं internet का Data Limits को अपने Windows 10 PC या laptop से। इसके द्वारा अगर आपके बच्चे या फिर अन्य कोई कितना internet का यूज करेगा वो आप कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अपने वीडियो को सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टार्ट में जाएंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे Settings, Settings के ऊपर क्लिक कर देंगे। Settings में हम जाएंगे network and internet, network and internet के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे ये मिलेगा, देखिए स्टेटस। स्टेटस में आपको जो कोई भी कनेक्शन, जितने सारे कनेक्शन आपके internet के हुए वो दिखाई देंगे। आप Ethernet को जाना चाहते हो तो Ethernet को जाइए, अगर आपका कनेक्शन Ethernet वाला होगा तो Ethernet को जाइए। अगर Wi-Fi से यूज़ कर रहे हो तो जिस Wi-Fi से आप यूज़ कर रहे हो, देखिए मैं इस अनु नाम के Wi-Fi से यूज़ कर रहा हूँ तो मैं उसको जाऊँगा, जिस किसी Wi-Fi से यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर जाइए, डेटा यूज़ के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो उसके बाद आपको एंटर limit के लिए पूछेगा, तो एंटर limit के ऊपर जाइए। तो अगर आप वन मंथ के लिए कंट्रोल करना चाहते हो वन मंथ, वन टाइम के लिए करना चाहते हो वन टाइम, Unlimited मतलब कितना भी चाहिए आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैं वन मंथ के लिए जाऊंगा। उसके बाद हर महीने की एक तारीख से लेकर तीस तारीख या फिर इकतीस तारीख, जो कोई भी तारीख लास्ट की होगी उस तक ये कंट्रोल होगा। तो उसके बाद Data Limits कितना चाहता हूँ मैं, दस जी बी चाहता हूँ दस जी बी, आप जितना जी बी चाहते हो उतना जी बी डाल दीजिए। ओके, उसके बाद यूनिट में आप एम बी से जाके जी बी को क्लिक कर दीजिए, उसके बाद सेव कर दीजिए। तो जैसे आप एक किए गए तो यहाँ पे एडिट limit और रिमूव limit आएंगे। अगर एडिट चाहते हो तो एडिट limit को चाहिए, रिमूव करना चाहते हो रिमूव limit को भी आप चाह सकते हैं। अगर अब बाद में आपको रिमूव limit करना है तो वही प्रोसेस दोहराई जो मैंने की थी, तो उसके बाद यहाँ पे ये रिमूव limit आ जाएगा, उसको रिमूव भी आप कर सकते हैं। तो इसे मैं क्लोज कर लेता हूँ। उसके बाद आपका जो डेटा कंट्रोल रहेगा या फिर internet का डेटा होगा उसको आपने लिमिटेड कर दिया है, वो limit खत्म होने के बाद आपका internet ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।